Hello, this is Vikas Pathak और आप देखना शुरू कर चुके हैं Analyze4u. आज हम बात करेंगे Cell के बारे में, समझेंगे इसे क्या है ये। देखिए, in the world of biology एक ब्रेक थ्रू तब आती है जब माइक्रोस्कोप का इन्वेंशन होता है। After the invention of microscope biology बिल्कुल बदल जाती है, इसे देखने का नज़रिया बिल्कुल बदल जाता है। माइक्रोस्कोप के इन्वेंशन के बाद 1665 में एक साइंटिस्ट आते हैं जिनका नाम है Robert hooke, और ये माइक्रोस्कोप से, अपने डिजाइंड माइक्रोस्कोप से ये स्टडी करते हैं कॉर्क का, जो कि डेड प्लांट है, है ना, उसका ये स्टडी करते हैं और उसमें पाते हैं कि इसमें कई बेसिक यूनिट्स हैं जिन्हें वो Cell का नाम देते हैं। जब Robert hooke ने कॉर्क Cell की स्टडी करी तो उन्होंने पाया कि वो कुछ इस तरह का दिखता था। यहाँ पे जो आप देख रहे हो ये सब जो पार्ट है इन्हीं को उन्होंने Cell कहा। ठीक का डेफिनेशन जान लेते हैं। देखिए, Cell एक लेटिन वर्ड है और इसका मतलब होता है लिटिल रूम। ठीक है, अभी तक हमने क्या जाना, the fundamental and structural unit of living organism is called cell, है ना। मीन्स कोई बॉडी एक स्ट्रक्चर होती है, है ना, वो Cell के कारण ही होती है, क्योंकि Cell एक बॉडी का स्ट्रक्चर बनाता है। हमारे हाथ हैं, पाँव हैं, आंखें हैं, वो Cell के कारण ही है, इसलिए हम कहते हैं इसको the fundamental and structural unit of living organism, ठीक है, इज कॉल्ड Cell. तो जैसा कि मैंने बताया कि ये जो फर्स्ट डिस्कवर किया गया था Cell का, ये Robert hooke के द्वारा किया गया था 1665 में। उन्होंने इसे माइक्रोग्राफिया बुक में लिखा। ये काफी इंपॉर्टेंट टर्म है, इसे आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्या होता है, एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक ये क्या करते हैं, ये इंप्रूव्ड माइक्रोस्कोप से, मीन्स माइक्रोस्कोप, एक अच्छे माइक्रोस्कोप से 1674 में डिस्कवर करते हैं free living cell in the pond water. Pond water में जो ऑर्गेनिज्म रहते हैं, प्रोटोजोआ, बैक्टीरिया, उनका यह स्टडी करते हैं और वो जो है पाते हैं कि उसकी जो संरचना है वो कैसी है। नेक्स्ट है, आते हैं रॉबर्ट ब्राउन 1831 में, और वो nucleus के बारे में बताते हैं। मीन्स Cell में एक nucleus होता है। देखिए वो कैसा होता है, इसका डायग्राम यहाँ पे आप देख लें। ये है रॉबर्ट ब्राउन और देखिए nucleus क्या है। ये पूरा Cell है, जो येलो आप देख रहे हैं कलर, ये पूरा बिल्कुल Cell है और उसके सेंटर में nucleus होता है। ठीक है, जनरली सेंटर में nucleus होता है। ठीक है, तो कुछ ये इस तरह दिखता है। ये रॉबर्ट ब्राउन ने बताया था।
बारी आती है पुरकिंजे की। 1839 में इन्होंने क्या बताया, एक protoplasm होता है cell के अंदर, एक फ्लूइड पार्टिकल्स होता है, फ्लूइड सब्सटेंस होता है जिसे हम protoplasm कहते हैं। देखिए ये कैसा होता है, और यहाँ पे आप देखिए ये जो पार्ट येलो टाइप देख रहे हैं, ये जो पार्ट है यहाँ पे क्या है, ये, ये cell है ना, ये cell में ये nucleus है। अब ये जो आप पार्टिकल्स यहाँ पे जो फ्लूइड टाइप का जो पार्टिकल्स होता है इसे क्या कहा गया, protoplasm कहा गया। अब 1838 में दो बायोलॉजिस्ट आते हैं, स्लेडन एंड सोन। ये एक थ्योरी देते हैं जिसे हम CellTheory के नाम से जानते हैं। CellTheory कहती है कि प्लांट और एनिमल्स जो है वो cell से बने होते हैं, ठीक है। मीन्स जैसे हम एनिमल cell हैं तो हम काफ़ी सारे cell से बने होते हैं। कोई एक प्लांट है तो वो भी कई सारा cell से बना हुआ है, यह CellTheory कहते हैं। यदि ये वीडियो आपको यूज़फुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन होगा उस बेल आइकन को प्रेस कर दें, लाइक और शेयर करें। Thank you.